कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा ग्रह है, कौन सा करण है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, शुभ तिथि क्या है, सब बातें आपको बताऊंगा। आज का महामंत्र भी बताऊंगा और महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या लाभ होगा ये भी बताऊंगा। बारह राशियों के बारे में आपको विस्तार से बताऊंगा कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन पत्रकार बनेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, कौन ग्रंथकार बनेगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, किसको विदेश जाना, किसको आयात निर्यात से धन मिलेगा, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन विधिवेत्ता बनेगा, कौन अधिवक्ता बनेगा और किसको वैज्ञानिक बनना है, ये सारी बात बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है, गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 28 अक्टूबर 2024, दिन है सोमवार, तिथि एकादशी, नक्षत्र है पूर्वा फाल्गुनी और कौलवकरण है। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छः बज के बीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को पाँच बज के अड़तीस मिनट पर। चंद्रमा रहेगा सिंह राशि में। शुभ मुहूर्त है सुबह ग्यारह बज के बयालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के छब्बीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है सात बजे चौवन मिनट से लेकर नौ बज के सत्रह मिनट तक रहेगा। पूर्व दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा वर्जित है, लेकिन लगता है यात्रा पूर्व निर्धारित है, करना ही करना है, तो क्या करें कि एक दिन पूर्व शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के तब करें। राहु काल में कोई भी महत्वपूर्ण कार्य न करें। दिशाशूल में यात्रा वर्जित होता है तो ध्यान रखना चाहिए कि न हो तो ज़्यादा अच्छा है। और शुभ मुहूर्त में अगर कोई भी कार्य करते हैं तो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्यो मूर्छयमामृतात्। यह जो महामंत्र है देवाधिदेव महादेव का है और इस मंत्र का नाम है महामृत्युंजय मंत्र। तो महामृत्युंजय मंत्र के जप करने से अगर व्यक्ति जीवन और मृत्यु से भी संघर्ष कर रहा है तो वह सफल होगा और उसका जीवन अच्छा होगा और उसको यश पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी, उसके ऊपर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसेगी। आपको क्या करना है कि श्वेत रंग का वस्त्र धारण करें और क्या करें कि रुद्राक्ष के माला से कम से कम एक माला तीन माला अगर आप जप करते हैं तो आपके लिए महामंत्र बहुत ही फायदेमंद होगा।